अगामी T20 विशुकप 2022 में ये 5 रिकॉर्ड तोड सकते हैं रोईट सर्मा भारतिय टीम के कप्तान रोईट सर्मा उन तीन खिलाडियों में से एक हैं जो पहले T20 विशुकप यानि 2007 में भी भारतिय टीम का हिस्सा थे और अब अस्ट्रेलिया में 16 अक्टूबर से शुरू होने वाले T20 विशुकप 2022 में भी भारतिय टीम का हिस्सा होंगे और इस बार भारतिय कप्तान से भारत के क्रिकेट प्रसंसकों को बहुत उम्मीद हैं और 2007 के बाद भारतिय टीम अपना दूसरा T20 विशुकप खिताब जीतने की तरफ देख रही है T20 विशुकप की सुरुवात वैसे तो 16 अक्टूबर से होगी लेकिन असली रोमांच 22 अक्टूबर से सुरू होगा जब सूपर 12 के मुकाबले खेले जाएंगी एक कप्तान के रूप में सरवाधिक स्कोर है T20 विशुकप के इत्यास में एक कप्तान द्वारा सरवाधिक व्यक्तिकत स्कोर बनाने का रिकॉर्ड वेस्टेंडीच के क्रिस गेल के नाम है एक बार जब रोहित सेट हो जाते हैं तो लंबी पारी खेलते हैं उन्होंने वंडे क्रिकेट में तीन दोहरे शतक लगाए हैं जो एक रिकॉर्ड है इसके अलाबा स्रिलंका के खिलाफ उनके द्वारा बनाया गया 264 रनो का स्कोर आज भी बंडे क्रिकेट में उच्तम वक्तिकत स्कोर है हिटमेन पहले ही गेंसे निडर होकर खेलते हैं ऐसे में उनसे उम्मीद बढ़ जाती है हो सकता है इस वर्ल्ड कप में वो क्रिस गेल का यह रिकॉर्ड तोड़ने में सफल हो जाए नमबर दो T20 विस्व कप में सबसे जादा रन बनाने का रिकॉर्ड स्रिलंका के महान खिलाडी महला जैवर्दने के नाप है जैवर्दने ने 5 T20 विस्व कप टुनामेंट खेले हैं और 1016 रन बनाए रोहित सर्मा T20 विस्व कप के इतिहास में सबसे जादा रन बनाने वाले खिलाडियों की लिस्ट में चौथे स्थान पर है वो जैवर्दने से मात्र 179 रन ही पीछे हैं हाला कि रोहित सर्मा को भारत के विराट कोहली से ही कड़ी चुनोती मिलेगी क्योंकि इवर्दने से मात्र 2 रन ही पीछे हैं नमबर 3 सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाला खिलाडी रोईद सर्मा T20 विस्वकप के इतिहास में सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले खिलाडी बंचाएंगे दोजाप साथ T20 विस्वकप में खेलने वाले रोईद सर्मा ने अब तक इस टूटनामेंट में 33 मुकाबले खेले हैं और इस मुकाबले में उनके आज़ पास भी कोई नहीं है रोईद सर्मा से ज़्यादा मैच दिलगरत ने दिलसान, डिवेन ब्राबो, साहिद अफ्रीरी, सोयब मलिक, MS धोनी, क्रिस गेल और मुस्तफिजूर रहीम ने खेले हैं इस बार मलिक और क्रिस गेल, विस्वकप टीम का हिस्सा नहीं है और बांकी सभी खिलाडी रिटायर हो चुके हैं ऐसे में रोईद सर्मा को मात्र दो मुकाबले खेलने हैं वोर T20 विस्वकप 2022 में भारती टीम के तीसरे मुकाबले में यह रिकॉर्ड अपने नाम कर दे गेंदों में 123 रनों की धुआधार पारी खेली थी, रोईद सर्मा ने T20 विस्वकप में ऐस्ट्रेलिया के खिलाब साल 2010 में 65 गेंदों में 89 रनों की पारी खेली थी, हाला कि यह रिकॉर्ड तोड़ना कठीन है लेकिन नामुम्किन नहीं है, रोईद सर्मा के अक्रामक अं हैं और इसके बाद यह बड़ा रिकॉर्ड उनके नाम होगा, पिछले 6 संस्क्रन में रोईद सर्मा ने 31 चक्के लगाए हैं और वह भारत के पूर्प और रमडर युबराद सिंग से बातर दो चक्के पीछे हैं, युबराद सिंग ने T20 विस्वकप 2007 में स्टूर्ट ब्र करें तो नमबर वन पर वेस्टिंडीज के क्रिस गेल का नाम है, जिनके नाम 63 चक्के हैं, कमेंट करके बताईए दोस्तों की रोईद सर्मा इन 5 में से कितने रिकॉर्ट थोड़ पाएंगे, क्रिकेट से जुड़ी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए फॉलो ये चक्ते, तर्णिवाद